नमस्कार दोस्तों, एज पर पेपर यानी स्कूल में जो डॉक्यूमेंट थे वो हिसाब से इनकी एज थर्टी फोर है, पर इनका मानना है कि हो सकता है मैं थर्टी टू का भी रहूँ या थर्टी थ्री का भी रहूँ, इनको एग्जैक्ट पता नहीं है। पर palmistry के हिसाब से ट्वेंटी नाइन में नियर एंड डियरर की डेथ दिख रही है, वो हिसाब से आप अपनी एज कैलकुलेशन कर लीजिए। मेरे हिसाब से वर्तमान समय में जिस तरह की राहु रेखा काट रही है वो हिसाब से आपकी ये जो स्कूल वाली एज है वही मुझे परफेक्ट लग रही है। फिर भी आप वीडियो देखोगे तो थोड़ा सा जजमेंट आपको ज़्यादा लगेगा, वो हिसाब से आप काउंट कर लेना। जब किसी व्यक्ति के हाथ में, और ये अच्छी पोस्ट पर है, जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है, ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ये पाम स्क्वेरिश भी है और थोड़ा सा रेक्टेंगल भी है और सेल्स मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं और साथ साथ में मेहनती भी उतने होते हैं। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान जाता है। सेकंड फैलेंज नॉर्मल है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। पर मेरे हिसाब से थोड़ा लॉजिक ज़्यादा यूज़ करते होंगे और मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। सूर्य की उंगली बड़ी है, ये व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते हैं ये लोग। छोटी उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइन है, पर ये पार्ट दबा हुआ है और ये पार्ट थोड़ा सा उभार ज़्यादा है, तो लाइन है तो मध्यम सुंदरता, यहाँ पर दबा हुआ है तो मन की बातें अच्छी तरह से नहीं कर पाते होंगे। बिजनेस मीटिंग हो या परिवार की मीटिंग हो, वहाँ से निकलने के बाद याद आता होगा मुझे ये बात बोलनी थी, ये रह गई, ये चाहेंगे तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। और यहाँ पर जब उभार हो तो व्यक्ति नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा रखता है, यानी छोटा भी काम करे तो उसका मन करता है मेरा नाम होना चाहिए। ये एक टाइप की sarkari job है इनके पास और ये स्क्वायर साइन भी है इनके हाथ में, ये व्यक्ति को मल्टी सिटी का काम करवाती है। यहाँ यश साइन भी है तो व्यक्ति को यश भी मिलता है।
और इनके पास पैसा देने वाली साइन भी अच्छी है, यानी ये पोस्ट तो अच्छी पाएँगे। अभी भी अच्छी पोस्ट पर है, आगे और अच्छी पोस्ट पर जाएँगे क्योंकि साइन काफ़ी ज़बरदस्त है। अब साइनों की ओर चलते हैं। एक छोटी साइन यहाँ पर है, एक बड़ी साइन के पास ही एक छोटी साइन भी है। और सबसे बड़ा एडवांटेज है कि दोनों साइनें सन लाइन पर है, तो इनको पोस्ट तो काफ़ी उत्तम मिलेगी जीवन में। ठीक है, rahu rekha भी इतनी परेशान करने वाली है, पर जिस तरह की साइन है अब जो दिखाऊंगा वो तो काफ़ी अच्छी साइन है। एक sarkari job में इतनी अच्छी साइन का मतलब है काफ़ी उत्तम प्रोग्रेस, तो काफ़ी अच्छा पैसा ये जीवन में कमाएंगे, काफ़ी उत्तम। यहाँ पर विद्या रेखा है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण लोग इनको पूछ पूछ कर काम करेंगे और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। ये साइन, ये लाइन जिस व्यक्ति के हाथ में होती है तो बड़े बड़े लोग संपर्क में आते हैं ऐसे लोगों के, यानी इनकी जो कैपेसिटी होगी उससे भी बड़े बड़े लोग संपर्क में आएंगे। शनि पर्वत नॉर्मल ही है तो व्यक्ति एक्टिव रहता है। जुपिटर माउंट, ये थोड़ा सा टिल्टेड फोटो है पर स्ट्रेट फोटो है। जुपिटर माउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी उत्तम जुपिटर माउंट है। और मुझे लगता है यहाँ पर स्क्वायर साइन है तो व्यक्ति बत्तीस के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी जीवन में बनाता है और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। एक ट्रायंगल बना हुआ है, ये व्यक्ति को पॉलिटिकल, पॉलिटिकल लाभ या सरकारी लाभ देता है, जो इनके जीवन में सरकारी लाभ मिला हुआ है। एक ट्रायंगल यहाँ पर भी है और ये लाभ न भी मिले तो भी आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होते हैं ये लोग।
एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स देगी। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलेंगे। अंदरूनी मंगल भी और जुपिटर अच्छा है तो खाने के शौकीन भी होंगे, स्टेटस भी अच्छा मिलता है ऐसे लोगों को, इज्जत जिसे कहते हैं वो अच्छी मिलती है, ना सुनने की आदत नहीं होती, ये इनका माइनस पॉइंट रहता है। अंदरूनी मंगल भी बहुत मजबूत है तो शारीरिक ऊर्जा भी काफ़ी उत्तम रहेगी। बाहरी मंगल इतना उत्तम तो नहीं कहूँगा, मध्यम टाइप का, तो किसी से बहुत एनर्जी एनर्जी से मिलेंगे, किसी से सेफ्टी लेकर मिलेंगे। इनके हाथ में एक मल्टी मिलियनर साइन होती है, वो भी साइन मुझे नज़र आ रही है। अगर कहीं जॉइंटिंग में प्रॉब्लम होगा तो बात अलग है। ये यहाँ पर ये लाइन तो क्लियर कट दिख रही है, एक स्क्वायर, दो स्क्वायर, तीन स्क्वायर, और ये लाइन 99 नहीं 99.99% जॉइंट है। तो ये मल्टी मिलियनर साइन है। तो पैसा तो इनके जीवन में आएगा, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। बहुत बड़ी नहीं है, छोटी साइन है, पर फिर भी अच्छे खासे पैसे वाले ये बनेंगे। और ये जो स्क्वायर होते हैं, ये व्यक्ति को सच्चाई पसंद इंसान बनाते हैं, इनको झूठ पसंद नहीं आता। और ऐसे स्क्वायर हर जगह पर है, यानी बहुत ज़्यादा सच्चाई पसंद इंसान होंगे ये। यहाँ पर थोड़ी भी लाइन हो, थोड़ी भी लाइन हो तो थोड़ा कुछ तो इनको भूत प्रेत का एहसास होता ही है, नेगेटिव एनर्जी का एहसास इनको आता ही है। अब ये sarkari job है और इस तरह का ट्रायंगल भी इनके हाथ में दिख रहा है, तो ऐसे लोग या तो कवि होते, मैंने इनको पूछ भी लिया क्या आप कवि हो, तो इन्होंने कहा नहीं हो। तो ये विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। हो सकता है इनके संतान आगे चलकर पढ़ाई करे, या ये जिस बैंक में हो और इनकी ड्यूटी फॉरेन में लगे, ऐसा भी पॉसिबल है इनके जीवन में, क्योंकि बहुत बड़ा ट्रायंगल है। ये विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। सेकंड, इनकी लाइनें देखिए जीवन रेखा से बहुत सारी जा रही है। मैंने बहुत टटोल के देखा इनको, पर ऐसा कोई संबंध इनका विदेश से फिलहाल है नहीं। पर ये साइनें बता रही है विदेश से संबंध आएगा, आएगा और आएगा।
यहाँ पर ये जो छोटी छोटी लाइन है, ये शेयर सट्टे में भी ध्यान जाएगा इनका। और शुक्र पर्वत भी काफ़ी उत्तम है, तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण इनमें पाए जाएंगे। और हृदय रेखा के लिए नॉर्मल फोटो में चलते हैं। ये जब इस तरह से फोर्क बनते हैं तो ऐसे लोग अपनी बातें बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं। और मुझे लगता है हृदय रेखा यहाँ से स्टार्ट हो रही है, तो पैसे की तरफ झुकाव ज़्यादा रहेगा, कामुक भावना और कभी-कभी फिजिकल बनना यानी हाथ पैर उठाना। और ये जो लाइन है, ये व्यक्ति को मित्रों को या सगे संबंधियों को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में ये लाइनें रहती है। आ, सॉरी, फ्लट लाइन है। व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब माइंड लाइन पर चले तो माइंड लाइन कंप्लीट महत्वाकांक्षी व्यक्तित्व दिखाती है, पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करेंगे और सुंदर रूप से आगे तक चल रही है और उत्तम माइंड लाइन है। राहु रेखाओं को छोड़कर इनके जीवन में बहुत ज़्यादा तकलीफें नहीं है, पर राहु रेखा भी टेंस देती है, अच्छी खासी टेंस देती है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिकता आएगी, परिवार के किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करेंगे, व्यक्ति बदलते रहेंगे पर एक व्यक्ति को टारगेट बनाते रहेंगे, क्योंकि आगे चलकर और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिकता भी आएगी। अब जीवन रेखा पर उस फोटोग्राफ में चलते उनमें इनका पेन दिख रहा है। अब मेरे हिसाब से ये जो लाइन है ये 29 में आपको कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी। अब यहाँ से आप काउंट करिए आपकी एज का, फिर ये इस जगह पर ये 31 हो रहा है और इस जगह पर ये 30 हो रहा है, तो ये राहु रेखा और 31 में भी कोई नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी। तो यहाँ पर इनसे पता चला है कि इनकी माताजी कोमा में चली गई है। अब ये मेरे लिए एक नया सब्जेक्ट आया कि कोमा में जाना भी क्या नियर एंड डियर डेथ दिखाता है, क्योंकि क्लियर कट बड़ी लाइन है, तो कोई ना कोई आत्मीय, बड़ा आत्मीय व्यक्ति ही है, तो नेचुरल है, माँ से ज़्यादा प्यार किससे होता है व्यक्ति को।
तो एक तरह से डेड ही हुआ व्यक्ति गिना जाता है, कोमा में वाला व्यक्ति। तो यहाँ पर ये लाइन शो हो रही है। उसके बाद देखिए एक बहुत बड़ी राहु रेखा अभी वर्तमान में काटी है। ये एज है थर्टी थ्री की। फिर आपको वापस राहु रेखा काटेगी थर्टी फाइव में, फिर आपको काटेगी थर्टी सेवन में, फिर आपको काटेगी थर्टी नाइन में और ये फोर्टी वन में। इतनी राहु रेखा आपको परेशान करेगी कंटिन्यूअस। हर दो दो साल में आपको राहु रेखा यहाँ पे काट रही है। अब ये तो मैंने इस लाइन का मैंने जजमेंट दिया। अब यहाँ पर भी उतार चढ़ाव दिख रहे। एक हो सकता है थर्टी थ्री में कोई बदलाव आया हो आपके जीवन में, देश बदलना, घर बदलना, शहर बदलना, इस तरह का कोई ना कोई बदलाव आपके जीवन में आया होगा। देश, घर, शहर या व्यवसाय, या हाँ शहर ही हो गया। फिर उसके बाद एक थर्टी फाइव के आसपास भी इस तरह की स्थिति दिख रही है, तो यहाँ पर भी हो सकता है कोई बदलाव आया आपके जीवन में। और इस पीरियड में कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ हो सकती है, क्योंकि जब ये लाइनें इस तरह से जाती है तो इंडिकेशन या तो बदलाव या नियर एंड डियरर की डेथ दिखाती है। फिर यहाँ तक ये कंटिन्यू जीवन रेखा चल रही है। बीच में अगर कोई ब्रेक होगी तो बात अलग है। इस ब्रेक को भी देखने के लिए और फोटोग्राफ यूज़ करते हैं। ये मेरे पास फोटोग्राफ है इनका, मुझे कंटिन्यू जीवन रेखाएँ दिख रही है। और वो जो इंक वाला फोटोग्राफ है उसमें ये थर्टी नाइन में बदलाव दिख रहा है, पर यहाँ पर ये उसके पहले ही बदलाव आ रहा है जीवन में, यानी इसके बाद भी लगभग थर्टी सिक्स के आसपास भी बदलाव इनके जीवन में आ सकता है इस फोटोग्राफ के हिसाब से। फिर उसके बाद एक फोर्टी वन में राहु रेखा काट रही है, जो ऑलरेडी मैं पहले ही बता चुका हूँ उस लाइन से हिसाब से। फिर फोर्टी थ्री में राहु रेखा काट रही है। उसके बाद बीच में ऐसी कोई बड़ी राहु रेखा नहीं है कि आपको टेंस लेने की ज़रूरत है, आपको यहाँ पे काफ़ी रिलैक्स फील होगा। उसके बाद फिफ्टी वन में है एक राहु रेखा, फिफ्टी वन के बाद फिफ्टी थ्री एंड हाफ के आसपास है और यहाँ पर ही नियर एंड डियरर की डेथ भी शो हो रही है कोई।
फिर उसके बाद 53 एंड हाफ से लेकर अप टू यहाँ तक छोटी छोटी rahu rekhaye है, कोई बहुत बड़ी नहीं है, छोटी छोटी rahu rekha है ये अप टू 62 एंड हाफ तक। और उसके बाद बहुत बड़ा ऑफशूट आपको मिलेगा 62 एंड हाफ पर, और कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ भी है इसी पीरियड में। फिर यहाँ पर आपकी यात्रा भी होगी जीवन में। फिर इसके बाद 66 में एक ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ है, और ऐसे दो ऑफशूट है इस पीरियड में आपको। और उसके बाद कोई ऐसी नहीं है, सारी यात्रा रेखा है। फिर पाँच छः साल के बाद और एक ऑफशूट है। और ये देखिए ट्रायंगल, कितना बढ़िया ट्रायंगल बना हुआ है। और ये एक एडिक्शन लाइन भी है, तो व्यक्ति थोड़ी देर एक घंटा दो घंटा कंटिन्यू काम करता है, उसके बाद रिलैक्स लेने का मन करता है उस खालीपन को भरने के लिए। और कोई ना कोई व्यसन जैसे चाय, कॉफ़ी, सिगरेट, धार्मिकता, कामुकता, कोई ना कोई व्यसन व्यक्ति को रहता है इस लाइन की वजह से, एडिक्शन लाइन की वजह से। और ये रेखाएँ इनको यात्राएँ भी भरपूर करवाएगी। अब धन रेखा पर भी इनके कट कट चल रहे, एक कट इनकी एज ऑफ लगभग 27-28 के आसपास आया होगा कोई पारिवारिक खर्चा। उसके दो साल पहले भी कुछ आया होगा, दो ढाई साल पहले। फिर एक कट छोटा सा एज 35 के आसपास है। फिर ये लाइन तो इन्वेस्टमेंट की है, ये इन्वेस्टमेंट उसके पहले छोटे छोटे कट गिनने की ज़रूरत नहीं है। ये एज 38 के आसपास और ये एक 40 के आसपास कोई इन्वेस्टमेंट होगा। फिर एक कट आएगा आपको, ये इस एज में 42 के आसपास कोई छोटा सा आर्थिक नुकसान जाएगा, छोटा बड़ा। फिर एक आर्थिक नुकसान आपको यहाँ पर जाएगा 46 के आसपास, एक आर्थिक नुकसान 46 के आसपास यहाँ फोर्टी सेवन के आसपास जाएगा, 47, 48 के आसपास। और ये इन्वेस्टमेंट लाइन लग रही है, और ये एज 51 और यहाँ पर 49 में इन्वेस्टमेंट भी होगा। फिर एक कट 57 में और एक 59 में और एक कट यहाँ पर 52 में है और 57 में भी है। बाकी धन रेखा उत्तम रूप से अप टू एंड तक चल रही है। धन रेखा में ऐसा कोई माइनस पॉइंट नहीं है, बारीक सी धन रेखा है, मेहनत ज़्यादा कराएगी पर पैसा अच्छा खासा देगी। धन रेखा में ऐसा मेजर प्रॉब्लम कहीं पर भी एंड तक नहीं है, तो कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जो कटबट बताए वहाँ पर आर्थिक नुकसान का सामना करोगे, पर आपके पास साइन इतनी बड़ी है कि आप बुढ़ापे तक अच्छा खासा जमा कर लोगे, अच्छा खासा। ये मेरे पास सेकंड टाइम आए, इसके पहले भी इन्होंने एनालिसिस करवाया था। इनका कहना है जो जो बातें बोली वो सारी जीवन में हुई। इस बार थोड़ी नेगेटिव बातों पर ज़्यादा कंसंट्रेशन करना, तो इसके लिए ज़्यादा rahu rekhaye और ये सारों पर मेरा फोकस ज़्यादा था, कट पर ज़्यादा था। बाकी साइन है तो सफलता तो मिलेगी। जो जो रुकावट का पीरियड है उसको सामना करना ही है। आप स्ट्रीट डॉगों को खाना खिलाना चालू कर दें। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।